पहली बार ऐसा हुआ है कि जार्खन की राजधानी राची में इतनी गर्मी पड़ रही है राची में 56 साल का रिकॉर्ड तूट सकता है राची का तापमान दिन प्रति दिन बढ़ता जा रहा है तापमान 40 डिग्री तक पहुँचने वाला है मौसम विभाग के अनुसार अप्रेल मा भी सूखा रहेगा बारिश होने के आसार कम है मौसम विभाग ने यलो अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि दिन के बारा बजे से चार बजे तक घर से निकलने से बचे बहुत जरूरी हो तब ही घर से बहार निकले धनबाज, जमशेद, पुर, संथाल, परगना, पलामू, समेच, जारखन के अन्य हिस्सों में भी भीशन गर्मी पड़ सकती है मौसम विभाग के मुताबिक पिछले 24 घंटे के दोरान राज्यों में सबसे जादा तापमान 42.2 डिग्री सेल्शियस डाल्टन गर्ज में रिकॉर्ड किया गया है जबकि न्यूंतम तापमान गर्वा में 19 डिग्री सेल्शियस रिकॉर्ड हुआ है राजधानी राची में भी गर्मी कहर बरपा रही है मौसम विज्ञान केंद्र राची से मिली जानकारी के अनुसार अगले कुछ दिनों में लोगों को राहत मिल सकती है उत्तर पूर्वी और डक्षिन पूर्वी भागों के कई जिलों में 13 से 14 अप्रील को आंशिक बादल चाय रहने की संभावना है इसके साथ ही गर्जन के साथ बारिश की भी संभावना जताई जा रही है 16 और 17 अप्रेल को जार्खन के उत्तर भाग में कहीं कहीं इपर आंशिक बादल के साथ हलकी बारिश की संभावना है 12, 13, 14, 15 यह जो चार दिन है राज में मौसम सुस्क रहेगा और जो सुला तारीक है तो राज के जो आपके पूरवी भाग है जो बंगाल से सठते हैं उत्तर पूरवी और जक्षिन पूरवी भाग वहाँ पे हलके दर्जे की बारिश देखी जा सकती है थंडर्स्टॉम और लेक्नी के साथ में चेतावनी की बात करें तो राज के जो उत्तर पर्शिम और कुछ उत्री भाग है जैसे आपका जो पलामु संभाग है और हजारी बाग और बेडी है और साथ साथ में जो हीट फेप की स्थिति अगले दो तीन दिनों में देखने को में सकती है देश्वानी उसके लिए ब्यूरो रिपोर्ट